Samjuatha express में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं VOA Hindi की निहारिका आचार्य।
और मैं हूं उर्दू वीओए से कौकब फरशोरी। जिस तरह Samzuata Express पाकिस्तान और भारत के लोगों को करीब लाने का काम कर रही है, इसी तरह से हमारा ये सेगमेंट Samzuata Express पाकिस्तान और भारत के लोगों के दरमियान गलतफहमियों को दूर करने में अपना किरदार अदा करेगा।
जी कौकब, हम इस मंच पर बातचीत करना चाहते हैं, खासकर मुंबई हमलों के बाद अगर हम देखें भारत और पाकिस्तान के बीच दरार काफ़ी बढ़ गई है, भरोसा और भी कम हो गया है। लेकिन इस मंच पर हम बातचीत करेंगे दोनों देशों की, अमेरिका की और माहौल जो है क्षेत्र में उस बारे में हम बात करेंगे, खासकर ऐसे वक्त पर जब अमेरिका में एक नए दौर की शुरुआत हुई है।
बिल्कुल, और अमेरिका ने पाकिस्तान के लिए और अफ़गानिस्तान के लिए एक एनवॉय को मुकर्रर किया है, लेकिन उन एनवॉय का रोल ज़ाहिर है कि इंडिया के लिए भी इम्पॉर्टेंट होगा, क्योंकि वो रीजन में जाकर जब अमन के लिए कोशिश करेंगे तो ऑटोमेटिकली उनका रोल वहाँ बन जाएगा।
आपने बिल्कुल सही कहा कौकब, इस ऑनवॉय का नाम है रिचर्ड हॉलब्रुक, बहुत ही इन्फ्लुएंशियल डिप्लोमेट माने जाते हैं। उनको एक निकनेम दिया गया है बुलडोज़र का और काफ़ी असरदार प्रभावशाली डिप्लोमेट कहलाए जाते हैं। और माना यही जा रहा है, जानकारों का यही कहना है कि रिचर्ड हॉलब्रुक के हिस्से में तो वैसे औपचारिक तौर पर पाकिस्तान और अफगानिस्तान आए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनको भारत के साथ भी काम करना होगा भारत पाकिस्तान संबंधों को बेहतर करने के लिए। आइए जानते हैं कि पूर्व अमेरिकी राजदूत जो पाकिस्तान में रह चुके हैं बिल माइलम, उनका इस सिलसिले में क्या कहना है।
The uh, special envoy's uh, first task will be to try to reduce the tensions between India and Pakistan, because that's diverting a lot of Pakistan's energies right now from uh, other important issues.
विशेष दूत का पहला काम होगा Bharat और पाकिस्तान के बीच तनाव कम करना, क्योंकि इसकी वजह से दूसरे अहम मुद्दों से पाकिस्तान का ध्यान हट रहा है।
Bill मालम ने जिन कंसर्न्स की तरफ इशारा किया निहारिका, वही इस वक्त थिंकिंग वाशिंगटन में मौजूद है कि अगर पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात अच्छे नहीं हुए तो पाकिस्तान की तवज्जो पाक अफगान बॉर्डर से हट जाएगी, जो कि टेररिज्म के ख़िलाफ़ जो वॉर चल रही है उसके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि जानकारों का ये कहना है कि रिचर्ड हॉलब्रुक को पाकिस्तान को ये कन्विंस करना होगा कि भारत दुश्मन नहीं है, उग्रवादी और आतंकवादी वो दुश्मन है। और इन्हीं सब बातों पर हर हफ्ते Samzuata Express में हम बातचीत करते रहेंगे। कौकब।
बिल्कुल निहारिका, और इस वक्त लेकिन हमारे इस सेगमेंट का वक्त ख़त्म हो रहा है। अगले हफ्ते कौकब फरशोरी और निहारिका आपसे एक बार फिर मिलेंगे।